हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I am Om Prakash और स्वागत है आपका JSSC DEFENCE ZONE YouTube channel में। दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं CTET, JTET, UP TET और अन्य टेट की। और जब हम लोग CTET JTET की बात करते हैं तो उसमें जीन पियाजे का नाम ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। दोस्तों, अभी तक का रिकॉर्ड है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस पेपर देख लीजिए आप लोग, उसमें दो से तीन नंबर ज़रूर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इस क्लास में बात करने वाले हैं आज जीन पियाजे की संज्ञानात्मक सिद्धांत की, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप दो तीन नंबर से सीटेट या अन्य टेट में टेट को क्वालिफाइड करने से रुक जा रहे हैं तो आज हम सभी जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत को इस क्लास में ऐसा कंप्लीट करने जा रहे हैं जिससे कि दो से तीन नंबर हम लोगों का क्लियर हो जाएगा और किसी भी टेट को फाइट करने से कोई नहीं रोक सकता है। आज हम सभी जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत को निचोड़ कर रखेंगे, जिससे आने वाली हर एक एक क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर नोटिफिकेशन की वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, आज हम लोग क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं, जो टॉपिक है जीन पियाजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्लास। देखिए दोस्तों, यहाँ पे टॉपिक ऊपर में लिखा हुआ है जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। तो जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की सिद्धांत, इसको स्टार्ट करने से पहले जीन पियाजे ने कुछ महत्वपूर्ण बातें कही थी, कुछ महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट दिए थे, जो सबसे पहले हम लोग इस कॉन्सेप्ट को देख लेंगे, उसके बाद हम लोग जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की व्याख्या करने से पहले इस सिद्धांत से कुछ संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट जानने की आवश्यकता है। तो देखिए, उस सिद्धांत को देने से पहले जीन पियाजे ने कहा कि कुछ कॉन्सेप्ट है, सबसे पहले आप उसको जान लीजिए, इसके बाद हम लोग जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत को देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे फर्स्ट जो कॉन्सेप्ट है वो है आपका अनुकूलन। देखिए अनुकूलन होता क्या है, तो पियाजे ने कहा कि पियाजे ने कहा कि बालकों में वातावरण के साथ समायोजन करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है।
जिसे अनुकूलन कहते हैं। यानी जीन पियाजे ने कहा था कि जो बच्चे होते हैं उनमें वातावरण, देखिए वातावरण के साथ समायोजन करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है। यानी किसी भी बच्चा को किसी भी प्रकार के वातावरण में अगर जो आप छोड़ देते हैं या फिर उस वातावरण में आप बच्चे लोगों को रखते हैं तो बच्चा जो है उसी वातावरण के साथ ढल जाते हैं, उसका समायोजन कर लेते हैं, इसे ही अनुकूलन कहते हैं। दोस्तों ये भी बहुत बड़ा मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है अनुकूलन। इससे भी रिलेटेड क्वेश्चंस आपको सीटेट में देखने को मिलते हैं। और अब <clears throat> अनुकूलन में दो प्रकार के चीज़ होते हैं, एक है आत्म आत्मसातकरण और एक है समायोजन, जो इससे भी रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे आत्मसातकरण को। ये आत्म आत्मसातकरण होता क्या है? जब बच्चे अपने पूर्व ज्ञान का सहारा लेकर नई क्रिया सीखता है तो इसे ही आत्मसातकरण कहते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि जब बच्चे अपने पूरे ज्ञान, पूर्व ज्ञान यानी पहले की ज्ञान का सहारा लेकर नई क्रिया को सीखता है, यानी जब बच्चा पह, अपने पहले की ज्ञान के माध्यम से जब कोई नई क्रिया सीखता है यानी नई ज्ञान को सीखता है तो उसे ही आत्मसातकरण कहते हैं। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं कि बच्चा के पास जो कुछ नॉलेज हैं और उस नॉलेज के सहारे अगर जो उसी के माध्यम से कुछ उससे अगला चीज़ सीख लेता है तो उसी को कहते हैं आत्मसातकरण, यानी पूर्व ज्ञान के माध्यम से कुछ नई चीज़ें को सीखना। सिंपल तरीके से हम लोग देखेंगे, यानी पहले के ज्ञान जो हम जानते हैं उस ज्ञान से अगर जब हम कुछ नई चीज़ को सीख जाते हैं उसी को हम लोग कहते हैं आत्मसातकरण। अब देखिए इसका नेक्स्ट है समायोजन। अब समायोजन क्या होता है? तो समायोजन में देखेंगे इसमें पूर्व ज्ञान का काम नहीं आता, पूर्व ज्ञान का काम नहीं आता, बल्कि बच्चे नए ज्ञान के लिए अपने व्यवहार में परिवर्तन कर समायोजन कर लेते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि इसमें पूर्व ज्ञान काम नहीं आता, यानी होता क्या है कि जब बच्चे कुछ भी जानते हैं तो इसमें जो पुराने ज्ञान होते हैं उन इससे इन ज्ञान को नहीं सीखते हैं, बल्कि अपने व्यवहार में परिवर्तन कर समायोजन कर लेते हैं। एग्जाम्पल हम लोग सिंपल एक देहाती लैंग्वेज में जानेंगे और सुनेंगे। जैसे बच्चे होता क्या है कि कहीं पर या किसी रिश्तेदार या रिलेशन में चले जाते हैं तो वहाँ पे पूर्व ज्ञान काम नहीं करता है। वहाँ पे होता क्या है कि वहाँ का जो कंडीशन है, जो वातावरण है, उसके अनुसार वहाँ के व्यवहार के अनुसार बच्चा खुद ढल जाता है, यानी अपने व्यवहार को क्या करता है कि चेंज कर लेता है। घर में किस कंडीशन में रहता है तो घर में रहता है तो अपने व्यवहार के अकॉर्डिंग रहता है, लेकिन जैसे ही किसी रिलेशनशिप में जाता है तो वहाँ अपने व्यवहार को बदल लेता है और वहाँ पे वो फिर उस घर के अकॉर्डिंग, उस रिलेशन, जिस रिलेशन में गया वहाँ के अकॉर्डिंग फिर अपने आप को समय समायोजन कर लेता है, जिसे ही समायोजन कहते हैं। यानी इसमें पूर्व ज्ञान की कोई ज़रूरत नहीं होता है। जब जहाँ तब तैसा इसमें करना पड़ता है। यानी जब जहाँ जैसा कंडीशन है वहाँ वैसा किया जाता है। यानी इसमें पूर्व ज्ञान की कोई आवश्यकता नहीं होता है। समय और सिचुएशन के अकॉर्डिंग और व्यवहार के अकॉर्डिंग अपने अपने आप को परिवर्तन कर लेना, समायोजन कर लेना ही समायोजन कहलाता है। देखेंगे सेकेंड है स्कीम्स। इसमें क्या कर रहा है, स्कीम्स है व्यवहारों का संगठित पैटर्न जिससे आसानी से दोहराया जा सके, स्कीम्स कहलाता है। जैसे बच्चों को स्कूल के लिए तैयार होना, नाश्ता करना, स्कूल बैग को पैक करना आदि। सिंपल तरीके में हम लोग देखेंगे। कह रहा है कि व्यवहारों का संगठित पैटर्न जिससे आसानी से दोहराया जा सकता है। ये समझ में आपको नहीं हो रहा है, लेकिन हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेंगे। क्या कि जैसे देखिए व्यवहारों को संगठित पैटर्न, यानी बच्चे लोग के अंदर एक, जब उन लोग पढ़ना स्टार्ट कर देता है तो उन लोग के अंदर एक हैबिट आ जाती है, क्या, जिसको उन लोग दोहराना नहीं भूलते हैं, उसी को स्कीम्स कहते हैं। जैसे स्कूल जाने से पहले बच्चे को स्कूल के लिए तैयार होना, जब स्कूल जाने लायक हो गए बच्चा स्कूल जाते हैं तो उनको कोई भी नहीं प्रेशर देगा तो पर भी वो अपने स्कूल जाने के लिए तैयार होने लगते हैं। अपने टाइम कंडीशन के अनुसार ब्रश करेंगे, नाश्ता करेंगे, फिर तैयार होंगे, नाश्ता देखिए नाश्ता करना, स्कूल बैग को पैक करना, सारी चीज़ें वो करना स्टार्ट करते हैं। इसी को कहते हैं स्कीम्स, यानी व्यवहार को संगठित। ये है व्यवहार, जो बच्चा के अंदर एक हैबिट हो गया है कि हमको इतना बजे उठना है, इतना बजे नाश्ता करना है, फिर हमको अपने बैग को तैयार करना है, फिर स्कूल चला जाना है, इसी को कहा जाता है स्कम्स, स्कीम्स। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कंडीशन समझ में आ गई होगी। तो अब आगे देखते हैं। देखिए ये था आपका कॉन्सेप्ट। कुछ जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास से पहले जीन पियाजे ने कुछ कॉन्सेप्ट दिए थे जिसके बारे में हम लोग जान चुके हैं। तो आइए अब हम लोग मेन टॉपिक पे आते हैं, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं यानी सिद्धांत। तो देखिए जीन पियाजे ने चार अवस्थाएं यानी चार सिद्धांत दिए थे संज्ञानात्मक से रिलेटेड, जिसमें फर्स्ट है संवेदी पेशीय अवस्था, सेकेंड है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जिसे प्राक संक्रियात्मक अवस्था भी कहते हैं, थर्ड है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जिसे ठोस संक्रियामी अवस्था भी कहते कहते हैं, चौथा है औपचारिक संक्रिय अवस्था जिसे हम लोग अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। देखिए इसमें अक्सर बच्चा लोग कंफ्यूज करता है एग्जाम में, अगर जो इसमें क्वेश्चन दे देता है तो बच्चा लोग नहीं पकड़ पाता है कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था क्या होता है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था क्या होता है और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था क्या होता है। यानी बच्चे लोग कंफ्यूज कर देते हैं और गलत क्वेश्चन वहाँ टिक करके आ जाते हैं। तो देखिए आज हम लोग को एकदम क्लियर कर लेना है, एकदम सेटिस्फाइड हो लेना है कि ये जीन पियाजे का संज्ञानात्मक अवस्थाएं होते क्या हैं और इसको पहचानेंगे कैसे, तो एकदम ईजी है, हम लोग पहचान लेंगे। बस आप लोग इस वीडियो में बने रहे हैं। देखते हैं आगे, अब हम लोग एक एक करके इसको पढ़ेंगे।
फर्स्ट है संवेदीय पेशी अवस्था। देखिए दोस्तों, जो संवेदीय पेशी अवस्था होता है वो जन्म से दो वर्ष तक वो चलता है। संवेदीय पेशी अवस्था जो होती है, एकदम माइंड में कॉन्सेप्ट याद कर लेंगे, जो संवेदीय पेशी अवस्थाएं होते हैं वो जन्म से दो वर्ष तक चलता है, यानी जब बच्चा जन्म लेता है से लेकर दो वर्ष तक, यानी संवेदीय पेशी पेशी अवस्था। पेशीय मतलब होता है आपका शरीर का भाग, यानी आपका हाथ, कान, नाक, मुंह, ये सब पेशीय पहचानेंगे। जो पेशीय है, पेश का, पेशीय का मतलब होता है शरीर का भाग। तो आप लोग इसमें याद कर लेंगे कि जन्म से दो वर्ष तक संवेदीय पेश, पेशी अवस्था आती है। इसमें बच्चे लोग अपने पे, पेशीय के माध्यम से, यानी अपने हाथ, अपने पाँव, अपने नाक, मुंह के माध्यम से वस्तु को जानने का कोशिश कोशिश करता है, उसको छूता है, उसको उसको महसूस करता है। और इसको देखिए दोस्तों, इसका अन्य नाम और है इंद्रजनित गामक अवस्था, संवेदीय प्रेरक अवस्था, संवेद प्रणोद अवस्था। इसको भी आप लोग याद कर लेंगे, क्योंकि हो सकता है एग्जाम में आपको भुलवाने के लिए ऑप्शंस में ये तीनों में से भी कोई देखने को मिल सकते हैं, तो इसमें आप लोग घबराएंगे नहीं। इंद्रजनित गामक अवस्था मतलब वही होता है पेशी अवस्था, संवेदीय प्रेरक अवस्था, संवेद प्रमोद प्रणोद अवस्था। तो दोस्तों इसको आप लोग याद कर लेंगे अच्छा से। यानी जो संवेदीय पेशी अवस्था होता है यह जन्म से दो वर्ष तक होता है। इसमें बच्चे अपने पेशीय के माध्यम से वस्तु को छूने का को महसूस करते, उसको छू कर टच कर महसूस करता है। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है आपका पूर्व सेकेंड देखेंगे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जिसको इसका दूसरा नाम भी है प्राक संक्रियात्मक अवस्था। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें होता है यह दो से सात वर्ष तक होती है। देखिए जो फर्स्ट होता है वो जीरो से दो वर्ष और जो सेकेंड होता है वो यह दो से सात वर्ष तक चलती है। यानी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो होती है वो दो से सात वर्ष तक बच्चों में रहती है। अब इसको देखिए, इसको कैसे हम लोग पहचानेंगे, इसमें इसका पहचानने का क्या क्या तरीका है। इस अवस्था में बच्चे ठोस वस्तु में संबंध स्थापित करता है। मतलब ठोस वस्तु में संबंध स्थापित करने का मतलब क्या होता है कि जैसे बच्चा है वो अपनी माँ की आवाज़ से और अपने पिताजी की आवाज़ को आवाज़ के माध्यम से पहचान लेता है, तो उसके अंदर ठोस वस्तुओं से संबंध स्थापित होने लगता है। जब उन उस बच्चा की माँ आवाज़ देती है तो उस बच्चा को लगता है कि मेरी माँ मुझे आवाज़ दे रही है, यानी जो बच्चा है वो ठोस वस्तुओं के साथ भी अपने संबंध को स्थापित करने लगता है। सेकेंड और देखेंगे इसमें क्या है, आत्मकेंद्रित। बच्चा यह सोचता है कि दुनिया की अधिकतर चीज़ें उसकी इर्द गिर्द चक्कर लगाती है, यानी बच्चा ऐसा महसूस करता है इस एज में, इस कंडीशन में कि जो दुनिया के जितनी सारी वस्तुएं हैं, जैसे चंद्रमा हो गए, चांद हो गए, तारे हो गए, ये सब उसको लगता है कि जित दुनिया की जितनी वस्तु हैं सब लगता है कि ये सब मेरे इर्द गिर्द ही घूमते हैं। यानी बच्चा बस इतना ही थिंकिंग करता है कि दुनिया की सारी वस्तु हमारे आसपास ही है, बाकी उसके बारे में विशेष उसको नहीं नॉलेज है। लेकिन इतना जानता है जब वो रात में चांद को देखेगा तो लगेगा कि वो मेरे आसपास में ही वह चांद चक्कर लगा रहा है। नेक्स्ट देखिए, बच्चा कुछ निर्जीव गतिमान वस्तुओं को जीवित समझता है, जैसे पंखा, गाड़ी आदि। यानी जो बच्चा है, जैसे रेलगाड़ी चल रही है, बस चल रही है, कार चल रही है, तो वह समझता है कि यह जीवित है। वो यानी निर्जीव वस्तु को भी गतिमान समझने लगता है। उसको लगता है कि जो गाड़ी चल रही है वो सजीव वस्तु है जो चल रही है, दौड़ रही है, लेकिन उसको नहीं पता है कि गाड़ी क्या चीज़ है, गाड़ी कैसे चलती है, एक निर्जीव है कि सजीव है। बस जैसे वो सोचता है कि हम चल रहे हैं तो गाड़ी भी चल रही है, इसका मतलब गाड़ी भी हमारे जैसा ही सजीव है, यही वो थिंकिंग करता है। और देखिए क्या कह रहा है, और इस इस अवस्था में बच्चा जोड़ गुना भाग आदि संक्रियाएं करने लगता है। देखिए दो से सात वर्ष की आयु में बच्चा है, नॉर्मली तौर से आप लोग को भी पता हो कि जोड़ घटाव गुना भाग तो करने सीख जाता है, लेकिन उसको वह सम, समझ नहीं, समझा नहीं, समझ नहीं सकता कि ये होता कैसे। जैसे देखिए दो गुने दो बराबर चार हुआ, परंतु यह नहीं समझ पाता है कि यह कैसे हुआ। जैसे चार से दो में भाग दिए तो दो आया, लेकिन एक बच्चा को पता नहीं है। जैसे देखिए अगर जब हम लोग चार भागे दो, दो जैसे चार में दो घटाते हैं तो दो आता है, ये पता नहीं है कि चार से दो घटाने में दो आया। अगर चार में दो से भाग देते हैं तो दो आता है, ये तो पता है कि भाग दे दिए दो आ गया, लेकिन कैसे आता है ये सब के बारे में उसको नॉलेज नहीं है। तो ये सब होते हैं आपके पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जिसको प्राक संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं, जो दो से सात वर्ष तक होती है। दोस्तों ये जो नोट है ये आपको किताब में, बुक में देखने को नहीं मिलेंगे। बहुत ही मेहनत से और एक हैंड रिटर्न ये जो नोट मैंने बनाया है बहुत ही कारगर है, एकदम अपनी लैंग्वेज में है। आपको इसको एक बार इस नोट को पढ़ लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। जो बहुत इजी तरीके से मैंने इस नोट को बनाकर आप लोगों के बीच लाया हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे तरीके से इसको प्रिपेयर करेंगे और इसको क्लियर कर लेते हैं तो आपको जीन पियाजे से रिलेटेड दो से तीन नंबर एग्जाम में आना ही आना है, आप लोग कहीं नहीं मिस करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं थर्ड ऑप्शन, अरे थर्ड नंबर जो इसकी अवस्था का तीसरा है वो है आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जिसको हम लोग इसका दूसरा नाम है ठोस संक्रियात्मक अवस्था, जो इसका सेकंड नाम है दोस्तों, ये भी आप लोग याद करते चलेंगे। हो सकता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था केवल आप पढ़ के जाएंगे, उसके जगह पे ठोस संक्रियात्मक अवस्था दे देगा, तो आप लोग वहाँ पे कंफ्यूज आप लोगों को नहीं होना है। तो देखिए मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो होती है वो क्या है, यह सात वर्ष से बारह वर्ष तक चलता है। देखिए जो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था था वो दो से सात था। अब जो आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है यह सात वर्ष से बारह वर्ष तक है। देखिए इसकी क्या विशेषता है। इस अवस्था की सबसे मुख्य विशेषता यह है कि बच्चा ठोस वस्तुओं के आधार पर तो मानसिक क्रियाएं कर लेता है, परंतु अमूर्त या शाब्दिक कथन, शाब्दिक कथन के आधार पर मानसिक क्रिया, मानसिक क्रियाएं नहीं कर पाता है। देखिए और क्या है, इस अवस्था में बच्चा तार्किक चिंतन करने लगता है, परंतु अमूर्त चिंतन नहीं होता है, केवल मूर्त वस्तुओं से संबंधित होता है। देखिए इसमें क्या होता है, नॉर्मल तरीके से आप लोग सीख लीजिए। जो बच्चा होता है इसमें वो चिंतन करना स्टार्ट कर देगा, यानी ऑप्शन में क्वेश्चन पूछेगा कि बच्चा किस जीन पियाजे किस संज्ञानात्मक विकास में बच्चा चिंतन करना स्टार्ट कर देता है, तो वो है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यानी सात से बारह वर्ष में। इसमें बच्चा सोचने लगता है, चिंतन करने लगता है, लेकिन हाँ चिंतन करता है, सोचता है, लेकिन उसको डिस उसको क्लियर नहीं कर पाएगा। यानी इस अवस्था में बच्चा तार्किक चिंतन करने लगता है परंतु अमूर्त चिंतन नहीं कर पाएगा, उसके बारे में ज़्यादा वह नहीं सोच पाएगा, पूरा विस्तृत आपको विश्लेषण नहीं कर पाएगा, लेकिन हाँ सोचना स्टार्ट कर देता है। ये चीज़ होता है, जैसे दो गुने दो इक्वल टू फोर हुआ तो वो कैसे हुआ, इस सब के बारे में वो सोचने लगेगा। जैसे मान लीजिए चांद, अब चांद चल रहा है कि सूरज चल रही है कि पृथ्वी चल रही है, इसके बारे में वो सोचना स्टार्ट करेगा, लेकिन उसको विश्लेषण पूरी तरह से क्लियर नहीं कर पाएगा कि तीनों में क्या संबंध है, चांद, सूर्य और पृथ्वी में क्या संबंध है, अब सूर्य चल रही है कि पृथ्वी चल रही है, इसके बारे में वो सोचना स्टार्ट करेगा कि कोई ना कोई एक चल रही है, लेकिन उसके बारे में विश्लेषण नहीं कर सकता है। तो यही होता है आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, अवस्था जो सात वर्ष से बारह वर्ष तक चलती है। इसका दूसरा नाम है ठोस संक्रियात्मक अवस्था। दोस्तों अब देखिए नेक्स्ट है औपचारिक संक्रिय अवस्था, यानी चार चौथा जो इसकी अवस्था है उसको कहते हैं औपचारिक संक्रिय अवस्था, जिसको हम लोग इसका दूसरा नाम है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। देखिए यह अवस्था में क्या होता है, यह अवस्था बारह वर्ष से व्यस्क, व्यस, वयस्क अवस्था तक होता है, यानी बारह वर्ष से स्टार्ट होता है और ये मृत्यु जब व्यक्ति मरने की कंडीशन में हो जाती है, जब मरने वक्त तक यह जो अवस्था है वो चलती रहती है, यानी बारह वर्ष से जब तक व्यक्ति की ज़िंदगी है, ज़िंदगी है, लाइफ है, तब तक ये अवस्था चलती है। अमूर्त चिंतन, इस अवस्था की मुख्य विशेषता क्या है, वो देखिए इस इसकी मुख्य विशेषता है कि इसमें बच्चा अमूर्त चिंतन करने लगती है, यानी किसी चीज़ का विश्लेषण करने लगता है, किसी चीज़ के को डिस्कस करने लगता है, किसी चीज़ को खुलकर आपके बीच उस बात को रखने लगता है। इस अवस्था में बच्चा स्वयं समस्या समाधान करने लगता है। देखिए इसमें क्या कह रहा है कि इस अवस्था में बच्चा स्वयं समस्या समाधान करने लगता है, यानी कि बच्चा के के साथ कुछ समस्या भी आती है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो वह कोशिश करता है कि मैं इसको, मैं ही सबसे पहले इसको खुद से सोल्व कर लूँ, इसके बाद ही नहीं हो तो किसी के पास रखूँ, लेकिन पहले कोशिश करता है कि मैं अपनी समस्या को खुद से सोल्व करूँ। फिर देखिए नेक्स्ट है क्या, इस अवस्था में सभी प्रकार के विकास उच्च स्तर पर होती है। और जो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था है, इसमें बच्चे लोगों का जो भी विकास है वो उच्च स्तर से होने लगते हैं। जैसे आप लोग को पता ही होगा कि बारह साल के बाद बॉयज हों या गर्ल्स हों, उनमें सभी प्रकार की जो भी शारीरिक परिवर्तन है वो आपकी स्टार्ट होती है। तो वो सब सारी इस अवस्था में जो विकास है वो आपका उच्च स्तर से प्रारंभ हो जाती है। देखिए उसके बाद है, इस अवस्था में संज्ञानात्मक विकास उच्च स्तर पर होता है, यानी इस अवस्था में बच्चा संज्ञानात्मक रूप से सोचना स्टार्ट कर देता है, किसी भी चीज़ के बारे में अधिक थिंकिंग करेगा, अधिक सोचेगा, या किसी की भी चीज़ के टॉपिक पे वो बोल सकता है, लिख सकता है, यानी उसके अंदर संज्ञानात्मक विकास स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद देखिए लास्ट पॉइंट है इसमें, मानसिक विकास परिपक्व हो जाते हैं, यानी इस अवस्था में बच्चे लोगों का जो मानसिक विकास है वो परिपक्व हो जाते हैं, यानी सभी प्रकार से उसकी जो मानसिक कंडीशन है, उसकी जो डेवलपमेंट है वो पूर्ण रूप से परिपूर्ण हो जाती है। तो दोस्तों यही था जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत, जिसको आप सबों ने देखा, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम की व्यू से। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सबों को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और इसको आप लोग देखिए, समझिए। और मैं कोशिश करूंगा कि जीन पियाजे से जितनी भी रिलेटेड क्वेश्चंस हैं मैं आप लोगों को इसके आधारित सारी क्वेश्चंस मैं कराऊंगा, जिसके माध्यम से आप लोगों को जीन पियाजे से संबंधित जो भी समस्याएं हैं क्लियर हो जाएगी। और दो से तीन नंबर आपको कोई भी टेट की एग्जाम हो उसमें आपको आना ही आना है जीन पियाजे से रिलेटेड। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो पसंद आया होगा और आप लोग को समझ में भी आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो ज़रूर subscribe कर लीजिए, ताकि आपको हमसे रिलेटेड जितने भी हम हमारे वीडियो हैं वो आप तक पहुंचे, और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।